Hello students of class second. Students, मैं आपको प्रीमिड टर्म के तीनों चैप्टर एक्सप्लेन कर चुकी हूँ और चैप्टर नंबर थ्री में एन ओल्ड मैजिक पेन में मैंने आपको बुक वर्क एक्सप्लेन कर दिया है और बुक का चैप्टर भी मैं आपको समझा चुकी हूँ। तो अब चलिए देखते हैं कॉपी वर्क में हम क्या-क्या करेंगे। चलिए सबसे पहले हम कॉपी में डिफ़िकल्ट वर्ड्स करेंगे बच्चों। तो पहला है विलेज, दूसरा है greeted, third pudding, fourth surprised, fifth fetch और सिक्स्थ फ्लोर। ठीक है, विलेज मीन्स गांव, ग्रीटेड मीन्स मिलना, pudding means sweet dish, surprised means आश्चर्यजनक, फेच मीन्स लाना और सिक्स फ्लोर मीन्स फर्श। ठीक है, तो इसके बाद चलेंगे पार्ट टू पर, वर्ड मीनिंग्स पर। बच्चों मैं आपको हर चैप्टर में जब वर्ड मीनिंग कराती हूँ ये बताती हूँ कि आपको एग्जाम में वर्ड मीनिंग हिंदी में नहीं लिखने होते हैं, मीनिंग उनका इंग्लिश में लिखना होता है, हिंदी में आपको समझाने के लिए लिखवाए जाते हैं। ठीक है, आप याद करेंगे, याद कर लीजिए, लेकिन आपको कॉपी में एग्जाम में नहीं लिखने हैं। Number one word meaning enough. Enough बोलते हैं बच्चों काफ़ी को, अधिक मात्रा में, much. Number two pudding, pudding होता है बच्चों स्वीट डिश, मीठा। नंबर थ्री फैच, फैच बोलते हैं लाने को, bring. Number fourth feast, feast बोलते हैं बच्चों दावत को, पार्टी को, उत्सव को। ठीक है। नंबर फाइव विलेज, विलेज मतलब होता है बच्चों टाउन, गांव। और नंबर सिक्स कुक, कुक मतलब होता है बच्चों बनाना, मेक। ठीक है, इसके बाद हम चलेंगे पार्ट थ्री पर। पार्ट थ्री में देखेंगे ज़रा, राइट ट्रू और false for the following statements. देखिए अब हमें जो भी हमने चैप्टर में ट्रू में स्टोरी पढ़ी है उसके अकॉर्डिंग ही अब हमें ट्रू फॉल्स को करने हैं। अगर सेंटेंस सही है चैप्टर के अकॉर्डिंग तो हम ट्रू लिखेंगे, अदरवाइज हम फॉल्स लिखेंगे। तो चलिए वन बाय वन देखते हैं। Number one, the little kind hearted boy lived with his grandparents in the village. जो छोटा दयालु लड़का था वो अपने दाद, दादी दादाजी के साथ गांव में रहता था। तो वो किसके साथ रहता था बच्चों? वो केवल अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ नहीं रहता था। तो इसलिए यहाँ पर क्या आएगा बच्चों? फॉल्स। वो अपने फादर के साथ रहता था। ठीक है, इसके बाद number two, the old man was impressed with Vibhu's kind words. जो बूढ़ा व्यक्ति था वो विभू के जो दयालुता से भरे हुए शब्द थे उनसे बहुत इम्प्रेस हो गया था। तो ये बात सही है, इसलिए हमने यहाँ पर ट्रू लिखा। इसके बाद number three, Number three, Vibhu bought a new magic pan from the market. Vibhu ने मार्केट से नया जादू का पैन बर्तन खरीद लिया था। तो ये बात गलत है, क्योंकि उसको तो किसने दिया था? ओल्ड मैन ने दिया था, उसने परचेज नहीं किया था मार्केट से। तो ये बात हो गई यहाँ पर false. Number fourth, Vibhu's father did not know, Vibhu के फादर ये नहीं जानते थे how to stop the pan from cooking, कि जब उसमें पैन में कोई चीज़ बन रही है तो हम उसको जब हमें रोकना होता है तो हम उसके लिए कौन से वर्ड्स यूज़ करेंगे। तो ये बात सही है। तभी तो बच्चों जब विभू चला गया था पानी को लाने के लिए रिवर से, तो विभू के दादाजी ने, विभू के फादर ने क्या किया था, क्या किया था जब उनको बहुत आ, कुछ हंग्री फील हुई तो उन्होंने किया कि वो किचन में गए और उन्होंने उसको पुडिंग को बनाना शुरू कर दिया, कुक पैन कुक कहकर। और फिर क्या हुआ, वो पुडिंग बनती रही बनती रही, उसके बाद वो सारे उसमें पैन में भी ऊपर तक आ गई, उसके बाद फिर वो फर्श पर फैल गई, फिर वो पूरी किचन में हो गई, पूरे उनका हाउस फुल हो गया, उसके बाद वो पूरी गली में भी आ गई विलेज की। यही तो हुआ था स्टोरी में। तो वो क्योंकि क्यों हुआ था ऐसा, क्योंकि वो जिससे पुडिंग को बंद करना था वो वाले वर्ड्स भूल गए थे, उनको वो वर्ड्स याद नहीं आ रहे थे। और वो वर्ड कौन से थे? स्टॉप पेन स्टॉप, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात सही है, इसलिए हमने यहाँ पर लिख दिया true. Number five, the pan cooked so much food, pan ने इतना ज़्यादा भोजन बना दिया था that everyone had collected food for a month, कि सभी ने एक मंथ के लिए भोजन को इकट्ठा कर लिया था। तो ये बात गलत है, क्योंकि फॉर विंटर पूरे सर्दियों के लिए भोजन को इकट्ठा कर लिया था, इसलिए यहाँ पर ये सेंटेंस सेंटेंस फॉल्स हुआ, ठीक है। इसके बाद आएंगे हम बच्चों नेम द फॉलोइंग पर, देखते हैं। चलिए नेम द फॉलोइंग में द लिटिल बॉयज़ नेम, जो छोटा लड़का था उसका क्या नाम था बच्चों? विभू, ठीक है, नंबर वन में। Number two, a sweet dish, उस स्वीट डिश को का क्या नाम दिया गया था? Pudding. Number three, the magic words to make the pan cook food, उस मैजिक वर्ड को वो जो उसने बताया था, तो वो जो मैजिक वर्ड थे जिससे भोजन को उस बर्तन में तैयार करना था, उनके लिए उसको भोजन बनाने के लिए कौन सा वर्ड कहे गए थे? कुक पैन कुक, है ना। तो यहाँ पर हो गया कुक पैन कुक। और नंबर फोर्थ है यहाँ पर the magic words to stop the pan from. अब जब उस पैन को रोकना था पुडिंग बनाने के लिए, तो उसके लिए कौन से मैजिक वर्ड्स कहने थे? फ्रॉम कुकिंग कौन से वो थे वो? स्टॉप पैन स्टॉप, रुक जाओ बर्तन रुक जाओ। तो यहाँ पर ये बच्चों नीचे स्पेस था नहीं, इसलिए ये ऊपर लिख दिया गया है, एरो बनाकर आप नीचे लिखेंगे, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, तो मैंने आपको अभी ये पार्ट वन बताया जिसमें difficult words, word meanings, true false और नेम द फॉलोइंग बताए। पार्ट टू में आपको बच्चों क्वेश्चन आंसर्स बताए जाएंगे। आपको ये पार्ट वन का काम अपनी कॉपी में डन करना है और साफ साफ सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखेंगे। Okay students, thank you and have a nice day.